दोस्तों, अगर आप भी अपना boundary wall कराना चाहते हैं और आपका बजट भी कम है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे मैं जिस boundary wall को दिखा रहा हूँ इसे हम तीन नाम से जानते हैं। पहला होता है RCC wall, readymade precast wall या फिर compound wall कह लें। तो ये जो boundary wall आप देख रहे हैं ये दोस्तों काफ़ी सस्ते में, और अगर आपका बड़ा प्लॉट है तो वहाँ आप काफ़ी सस्ते में ये boundary wall करा सकते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि कोई भी boundary wall हम अगर ईंट का अगर हम कराते हैं, फिर उसमें हम कॉलम भी कास्ट करते हैं या फिर हमारा मोर्टार जो होता है, सीमेंट बालू, वो भी यूज करते हैं, फिर हमारा लेबर का खर्चा बढ़ जाता है तो हमारा rate भी बढ़ जाता है और हमारा टाइम का भी बहुत वहाँ पे यूज हो जाता है। तो ये जो boundary wall यहाँ दिखाया जा रहा है, आप देख सकते हैं ये rcc का boundary wall एक तो काफ़ी आपको सुंदर लुक देता है। इसका ड्यूरेबिलिटी यानी कि जो इसकी आ, आपका लाइफ होता है ये काफ़ी लंबा लाइफ होता है। ये इसमें सड़ने गलने की समस्या नहीं होती है, कहीं से क्रैक आने की समस्या नहीं होती है। और सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि ये जो लगाने के लिए आपको बहुत ही कम टाइम में आप जितना लंबा से लंबा, जितनी लंबाई है आपकी अपने boundary की, आप पूरा कर सकते हैं। इसमें आपको ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट होता है। और इसका जो अभी का rate है दोस्तों, rate भी काफ़ी सस्ता है। सबसे पहली बात आपको ये इसमें मिल जाता है कि आपको यहाँ पे जो भी लुक चाहिए वो आपको बहुत सारे डिज़ाइन इसमें आती है, जो कि आप डिज़ाइन आप सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ जैसे कि आप देख रहे हैं कि जो आपको ये ऊपर का लुक दिखाया जा रहा है, काफ़ी शानदार इसमें boundary का लुक दिया गया है। और इसमें ब्लॉक्स टाइप के ये कटे कटे आपको जो डिज़ाइन दिख रहे हैं एक साइड, और ये देख सकते हैं काफ़ी लंबा यहाँ पे जो boundary wall बनाया गया है। ये दोस्तों आप तीन से चार दिन में इतना लंबा आप boundary wall खड़ा कर सकते हैं। सबसे पहले इसका मैं लाइफ का बता दूं तो ये लाइफ इसका काफ़ी लंबा इसलिए होता है क्योंकि जो इसमें मिक्सचर यूज किया जाता है दोस्तों वो जीरा रोड़ी हमारा होता है। और आप देख सकते हैं कि जो इसका एक फीट का जो हमारा पट्टा जिसे हम स्लैब भी बोलते हैं, तो उसका थिकनेस भी काफ़ी यहाँ पे ढाई से तीन इंच का यहाँ पे थिकनेस रखा गया है। और इसका जो मिक्सचर है इसमें आपको देख सकते हैं कि हमारा सरिया भी जो पतला हमारा चार एम एम का स्टील जो होता है वो भी यूज किया गया है। तो ये इसलिए इसका ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाता है और ये जल्दी टूटता नहीं है। और दोस्तों इसमें सबसे एक और फ़ायदा आपको ये चीज़ होता है कि आपको इसमें जो आपको पिलर दिखाई दे रहा है, पिलर का जो चौड़ाई है चार इंच का है और पिलर का भी थिकनेस ढाई इंच का आपको मिल जाता है। और पिलर में जो है दोस्तों आपको खांचा बना होता है, तो आपको ऊपर से जो हमारा ये पट्टा होता है जो rcc का आप देख रहे हैं एक एक फीट का जो पट्टा यहाँ पे यूज किया गया है, स्लैब जो यूज किया गया है, वो सिर्फ इसमें आपको फंसा फंसाना होता है। आप ऊपर से इसे रखते जाएंगे, ये आपस में एक दूसरे से फंसता जाएगा दोनों साइड। और जो पिलर है, पिलर को आपको सिर्फ वहाँ पे नीचे ज़मीन में आपको रोड़ी अपना बना के थोड़ा सा आपको सीमेंट चाहिए, थोड़ा सा सैंड चाहिए और आपका गिट्टी जो हम कहते हैं अंडर ट्वेंटी ले लेंगे।
और वहाँ पे उसको बस आपको जो पिलर है वहाँ हमें ज़मीन में कास्टिंग करनी पड़ती है। फिर उसमें आप इसके स्लैब को, जो हमारा boundary wall का ये स्लैब है, आप उसे आसानी से वहाँ फंसा सकते हैं। फंसाने के बाद थोड़ा सा आपको काम क्या करना है कि अगर आप चाहते हैं कि पूरा प्रॉपर फिनिश मिले तो इसके साइडों को आप थोड़ा सा वहाँ सीमेंट से आपको प्लास्टर कर देनी है या वहाँ पे मरम्मत कर देनी है, जिससे आपका जो गैप है वो गैप नहीं दिखाई देगा। यहाँ देख सकते हैं कि आपको मैं इसी साइड में, दूसरे साइड में दिखा रहा हूँ कि कितना ये ईंट का लुक यहाँ पे दिया गया है। एक एक फीट का जो स्लैब है उसमें ये छोटे-छोटे ईंट का आपको डिज़ाइन सैंपल काटा गया है। तो इधर से आप देख रहे हैं कि इसका कुछ अलग लुक दिया गया है। ऊपर का जो इसका आप डिज़ाइन देख रहे हैं वो भी, वो भी काफ़ी सुंदर यहाँ पे लुक है। और इसका जो boundary की टोटल दोस्तों जो ऊंचाई है, आप देख सकते हैं कि इसमें पाँच पट्टे यानी स्लैब यूज किया गया है और ऊपर वाला जो हमारा हिस्सा है वो एक फीट का हमारा डिज़ाइन का हिस्सा है। तो टोटल इसकी जो लंबाई है वो छः फीट की लंबाई होने वाली है। तो ये तो आपने डिज़ाइन देख लिया। अब इसके बाद मैं आपको बता दूं कि इसका कॉस्टिंग क्या पड़ता है। इसका जो rate होता है दोस्तों वो आपके मार्केट में करीब पचहत्तर से अस्सी रुपये स्क्वायर फीट में मिल जाता है। और ये इसके लिए आपको करना क्या है कि जो भी आपका सप्लायर होता है उससे आपको कांटेक्ट करना है, वो आपका प्लॉट का एरिया नाप कर ले जाएगा, फिर उसके बाद उस हिसाब से वो आपको मटेरियल जो है इसका प्रोवाइड कर देगा। तो यहाँ मैं बता दूं कि अगर मान लीजिए आपका 100 फीट का अगर लंबाई का प्लॉट है और अगर आप उसे 5 फीट या 6 फीट उठाना चाहते हैं, तो अगर आप 5 फीट उसे उठाते हैं तो 100 इंटू पाँच करेंगे तो आपको 500 स्क्वायर फीट आपको टोटल माल लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो हमारा कॉस्टिंग अस्सी रुपये पचहत्तर रुपये पड़ जाता है, उस हिसाब से आप जब देखेंगे तो ये काफ़ी सस्ता में आपका boundary wall यहाँ पे बन जाता है, जो भी, जो कि काफ़ी मजबूत भी होता है। अगर वहीं आप ईंट का बनाएंगे तो उसमें आपका जो है फ्यूचर भी ज़्यादा नहीं होता है। एक तो उसमें आपका मटेरियल लगेगा, दूसरा कि आपका कॉस्टिंग बढ़ जाएगा, तीसरा चीज़ क्या है कि उसमें आपको हफ्ता दिन तक फिर पानी की तराई करनी पड़ती है। और वहीं अगर ये रेडीमेड RCC boundary wall आप लगाते हैं तो इसमें आपको कोई तराई का दिक्कत नहीं होता है और साथ ही ये आपकी जो boundary wall की सुंदरता भी काफ़ी अच्छा बरकरार रखता है।